नमस्कार जय हिदाज की वीडियो उन लोगों के लिए है भारतिय सेना जवाइन करना चाहते हैं और देश की सेवा करना चाहते हैं अभी आपने ओफिसर रेंग में शॉट सर्विस के बारे में सुना होगा जो 10 साल की होती है पर सरकार ने जवानों के लिए भी 3 साल शॉट सर करें और अपने सभी दोस्तों को साथ इस वीडियो को शेर करे सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने की चाहत रखने वाले आमनागरिकों के लिए खुश्षखबरी है जलती भारतिय सेना नागरिकों को 3 साल के लिए सेना में शामिल होने का मौका दे सकता है New Agency A.NI men BUDWAR क सेना के सूत्रों के हवाले से यह जानकारी दी इसके लिए सेना टूर आफ ड्यूटी के प्रस्ताव पर विचार कर रही है अगर सब कुछ सही रहा तो जल्द ही इसका ऐलान किया जा सकता है प्रस्ताव के तहट तो रॉफ ड्यूटी के तहट चैनित होने वाले उम्मीदवार को तीन साल तक सेना में सेवा करनी होगी प्रस्ताव के बारे में अधिक जानकारी आना अभी बाकी है दूसरी तरफ सेना अब अर्धसेनिक वर्गों यानी पेरा-मिलिटरी के जवानों को भी कुछ देर अपने साथ काम करने का अफसर देने पर विचार कर रही है टेलेंट इस योजना के जरिये वेयुवा भी सेना में शामिल हो जाएंगे जो किसी कारण से पहले ज्वाइन नहीं कर पाए थे भारतिय सेना में अभी भी अच्छे अधिकारियों की काफी कमी है सेना इस योजना के तहट इस कमी को पूरा करना चाहती है SSC के जरिये सबसे कम 10 साल तक के लिए होता है भर्ती मौजुदा समय शार्ट सर्विस कमीशन SSC के जरिये सबसे कम 10 साल के लिए युवाओं को सीना में भर्ती होने का मौका दिया जाता है पहले इसके जुर्यभर्ती होने के साथ युवाओं का कार्यकाल पांच साल के लिए होता था जिसे बाद में 10 साल कर दिया गया अर्धसैनिक बलों के जवान भी संयुक ताइम कर सकते हैं आर्मी सेना इस बात पर भी विचार कर रही है कि अर्थसेनिक बलों के जवानों को भी कुछ समय के लिए सेना में काम करने का मौका दिया जाएगा। सेना के एक सूत्र बेंनिज एजेंसी एन ए को बताया कि भारतिय सेना इंवार इंडेक्स मॉडल नाम के एक प्रस्ताव पर विचार कर रही है जिसके तहित केंद्रिय अर्थसेनिक बलों के जवानों को सेना में कुछ समय के लिए काम करने का मौका दिया जा सकता है। यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और सभी दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करें मिलते हैं अगली एक और नई वीडियो के साथ चैहिंग बंदे मातरम